आज है 30 जनवरी और आज से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं करंट अफेयर के, सभी को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसका PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं और लास्ट में दो क्विज करूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले 29 जनवरी के करंट अफेयर का रिवीजन कर लीजिए। पहला क्वेश्चन, बेरासीवां टाटा स्टील चेस टूर्नामेंट 2020 का खिताब किसने जीता? फैबियानो कारुआना ने। ये इटालियन अमेरिकन है। केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्रालय ने राष्ट्रीय राजमार्गों के निर्माण कार्य में तेजी लाने के लिए किस नाम से पोर्टल की शुरुआत की है? गति। शेख खालिद बिन खलीफा किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? कतर के। इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस के परेड में किस राज्य की झांकी को प्रथम पुरस्कार मिला? असम। भारतीय बैंक एसोसिएशन के नए सीईओ कौन बने हैं? सुनील मेहता। तरनजीत सिंह संधू किस देश में भारत के नए राजदूत नियुक्त हुए हैं? अमेरिका में। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो कहां संचालित की जाएगी? कोलकाता में। राष्ट्रीय पर्यटन सम्मेलन 2020 का आयोजन किस शहर में किया गया? ओडिशा के कोणार्क में। Stockholm International Peace Research Institute के रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा हथियार उत्पादक देश कौन है? चीन। और सबसे बड़ा हथियार उत्पादक देश है अमेरिका। हाल ही में किस राज्य ने शिव भोजन थाली योजना लॉन्च किया है? महाराष्ट्र ने। 28 जनवरी से गांधीनगर में शुरू तीसरे वैश्विक आलू सम्मेलन 2020 में भागीदार देश कौन है? नीदरलैंड। 27 से 29 जनवरी तक किस देश के विदेश और यूरोपीय मामलों के मंत्री जीन एस्सेलबॉर्न भारत के तीन दिवसीय आधिकारिक दौरे पर थे? ये लग्जमबर्ग के विदेश और यूरोपीय मामलों के मंत्री हैं। अब चलिए आज का करंट अफेयर देखते हैं। पहला क्वेश्चन, बाएं हाथ के किस तेज गेंदबाज ने फर्स्ट क्लास मैच में डेब्यू करते ही पहले ओवर में हैट्रिक लेने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है? इनका नाम है रवि यादव। इन्होंने विश्व रिकॉर्ड बना दिया है। ऑप्शन ए सही उत्तर है। हाल ही में इन्होंने रणजी ट्रॉफी में मध्य प्रदेश की तरफ से खेलते हुए उत्तर प्रदेश के खिलाफ ये रिकॉर्ड बनाया है और इनका ये पहला ही फर्स्ट क्लास मैच था और पहले ही ओवर में इन्होंने हैट्रिक विकेट ले लिया। ठीक है, रवि यादव उत्तर प्रदेश के फिरोजाबाद के रहने वाले हैं, लेकिन इन्होंने मध्य प्रदेश की तरफ से खेलते हुए उत्तर प्रदेश के खिलाफ ही ये रिकॉर्ड बनाया है। किस विश्वविद्यालय ने हाल ही में नोबेल पुरस्कार विजेता अभिजीत बनर्जी को डी लिट की मानद उपाधि प्रदान की है? कलकत्ता विश्वविद्यालय ने। ऑप्शन बी सही उत्तर है। अभिजीत बनर्जी भारतीय अमेरिकी हैं और 2019 में इन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल प्राइज मिला था।
हाल ही में वैज्ञानिकों ने किस देश के 3000 वर्ष पुराने प्राचीन मानव की आवाज को दोबारा सुनने में कामयाबी पाई है? मिस्र के वैज्ञानिकों ने। मिस्र को ही इंग्लिश में इजिप्ट कहा जाता है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। ठीक है, तो वैज्ञानिकों ने ध्वनि संश्लेषण तकनीक से नेसियामू के मम्मी की आवाज सुनी है। नेसियामू ये एक व्यक्ति का नाम है जो कि 3000 वर्ष पहले था मिस्र में, तो इसका मम्मी अभी भी मौजूद है, तो इसी की आवाज सुनी गई है। ठीक है, मिस्र की कैपिटल है कायरो। यहाँ के राष्ट्रपति हैं Abdel Fattah al Sisi, prime minister हैं मुस्तफ़ा मैडबौली, संसद का नाम है मजलिस अल नवाब और मुद्रा का नाम है पाउंड। अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित सुनीता चंद्रा का हाल ही में निधन हो गया। वे किस खेल से जुड़ी हुई थी? तो इनका संबंध हॉकी से था। हॉकी की पूर्व खिलाड़ी थी सुनीता चंद्रा। हाल ही में इनका निधन हो गया है। आपको बता दें कि यह मध्य प्रदेश से थी और उन्नीस सौ तिरसठ से लेकर 1966 तक ये भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान भी रही थी। ठीक है, तो हाल ही में इनका निधन हो गया है। हाल ही में बेंगलुरु में किसने Bhuvan Panchayat V three point zero launch किया है? डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने इसे लॉन्च किया। डॉक्टर जितेंद्र सिंह कौन है? ये जन शिकायतें एवं पेंशन तथा परमाणु ऊर्जा एवं अंतरिक्ष विभाग के राज्य मंत्री हैं। हाल ही में इन्होंने Bhuvan Panchayat V 3.0 launch किया है। ये एक सैटेलाइट एप्लीकेशन पोर्टल है। इसके द्वारा पृथ्वी को 2D और 3D रूप में देखा जा सकता है, जिससे ग्रामीण विकास नियोजन में काफी सहायता मिलेगी। ठीक है, आपको बता दें कि इससे पहले भुवन गेल भी लॉन्च किया जा चुका है। भुवन गेल की मदद से गैस एवं तेल पाइपलाइन की मॉनिटरिंग की जाती है। इसके अलावा भुवन पोर्टल भी लॉन्च किया गया है। इसकी सहायता से सभी ग्रामीण पंचायतों में मनरेगा को जियो टैग किया जाता है। ठीक है, तो हाल ही में Bhuvan Panchayat V 3.0 launch किया गया है। Garden Reach Ship Builders and Engineers द्वारा निर्मित किस पनडुब्बी रोधी स्टेल्थ युद्धपोत को भारतीय नौसेना को सौंपा गया है? इसका नाम है आईएनएस कवरत्ती। आपको बता दें कि इस युद्धपोत को प्रोजेक्ट P28 के तहत बनाया गया है। प्रोजेक्ट P28 के तहत पहले ही तीन युद्धपोत को भारतीय नौसेना को सौंपा जा चुका है। इस तरह से आईएनएस कवरत्ती जो है ये चौथा युद्धपोत है। इसके पहले INS Kamorta, INS Kadmatt, INS Kiltan को भारतीय नौसेना को दिया जा चुका है।
भारतीय नौसेना की बात करें तो इसका गठन हुआ था 1612 में। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, चीफ हैं करमबीर सिंह, वाइस चीफ हैं जी अशोक कुमार। नौसेना दिवस मनाया जाता है भारत में 4 दिसंबर को। किस भारतीय को हाल ही में फ्रांसीसी सम्मान Knight of the Order of Arts and Letters से सम्मानित किया गया है? तो इस सम्मान से सम्मानित किया गया है संजना कपूर को। ऑप्शन सी सही उत्तर है। संजना कपूर भारत के थिएटर कलाकार हैं और थिएटर कला के क्षेत्र में इनके उत्कृष्ट योगदान के लिए फ्रांस का Knight of the Order of Arts and Letters सम्मान से सम्मानित किया गया है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने किस शब्द को 2019 के लिए Hindi word of the year चुना है? संविधान। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा। तो संविधान शब्द को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने 2019 के लिए Hindi word of the year चुना है। यहां पर आपको बता दें कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने हाल ही में 2019 के लिए वर्ड ऑफ द ईयर चुना था क्लाइमेट इमरजेंसी को, क्लाइमेट इमरजेंसी। लेकिन Hindi word of the year चुना गया है संविधान को। भारतीय रेलवे ने प्रथम सरकारी वेस्ट टू एनर्जी प्लांट कहां शुरू की है? भुवनेश्वर में, ओडिशा की कैपिटल भुवनेश्वर में। ऑप्शन ए सही उत्तर है। तो कचरों से ऊर्जा उत्पादन करने वाला ये भारत का चौथा और भारतीय रेलवे का प्रथम प्लांट है। तो इसे स्थापित किया गया है भुवनेश्वर में। ठीक है, यानी जो भी कचरा होगा उससे ऊर्जा का उत्पादन किया जाएगा। हाल ही में पुणे में आयोजित सीनियर नेशनल बिलियर्ड्स चैंपियनशिप 2020 का खिताब किसने जीता? तो सीनियर नेशनल बिलियर्ड्स चैंपियनशिप 2020 का खिताब जीत लिए हैं पंकज आडवाणी। किसको हराकर? सौरभ कोठारी को हराकर। ठीक है, इस तरह से पंकज आडवाणी ने 33वीं बार राष्ट्रीय बिलियर्ड्स चैंपियनशिप का खिताब जीता है। ऑप्शन में जितने भी नाम हैं ये सभी के सभी बिलियर्ड्स खिलाड़ी हैं। सौरभ कोठारी ये महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं, वहीं पंकज आडवाणी वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं, गीत सेठी ये दिल्ली के हैं और आदित्य मेहता ये महाराष्ट्र के हैं। चक्रवात से प्रभावित मेडागास्कर की सहायता के लिए भारत ने किस नाम से ऑपरेशन लॉन्च किया है? इसका नाम है ऑपरेशन वेनिला। ऑप्शन सी सही उत्तर है। मेडागास्कर की सहायता के लिए भारत ने एक जहाज भेजा है, उस जहाज का नाम है एरावत। ठीक है, तो मेडागास्कर जो है वर्तमान में चक्रवात की चपेट में है, कई लोग मारे गए हैं और हजारों लोग बेघर हो गए हैं। ठीक है, मेडागास्कर ईस्ट अफ्रीकन कंट्री है, यानी पूर्वी अफ्रीकी देश है। इसकी कैपिटल है अंटानानारिवो। यहाँ के राष्ट्रपति हैं एंड्री राइजोइलिना, ये राष्ट्रपति हैं। प्राइम मिनिस्टर हैं क्रिश्चियन अंटसे और मुद्रा का नाम है मालागासी एरियारी। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए पिछले क्विज का आंसर बता देता हूं। पहला क्वेश्चन था, दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय कहां पर है? कुछ लोगों ने आंसर गलत दिया था। सही उत्तर था ऑप्शन सी, हुबली में है। हुबली कर्नाटक में है। दूसरा क्वेश्चन था, उत्तर पश्चिम रेलवे का मुख्यालय कहां पर है? इसका भी आंसर बहुत सारे लोगों ने गलत दिया था। सही उत्तर था ऑप्शन बी, जयपुर में है। अब आज का क्विज करता हूं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश में लगे भीषण आग से 50 करोड़ से अधिक जीव जंतुओं की मृत्यु हो चुकी है? दूसरा क्वेश्चन है, प्राग किस देश की राजधानी है?